Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूँ आपकी दोस्त उनीता तो friends हमेशा की तरह आज मैं आपके साथ एक ऐसी home remedy लेकर आई हूँ एक ऐसा upton plus face mask लेकर आई हूँ जो कि आपके चेहरे की जितनी भी मैल है सबको निकाल कर आपके चेहरे को बहुत ज़दा healthy सा glow देगा और आपकी skin को बहुत ज़दा गोरा बना देगा तो friends मुझे बहुत सारे comments आते हैं कि हमारे हाथ पर काले है तो इसको आप अपने हाथों पैर उपर भी यूज़ कर सकते हैं फ़र्स supply में ही आपको इस करजल देखने को मिलेगा तो friends आज कर pollution बहुत ज़दा हो गया है skin के उपर suntan हो जाती है और हमारी skin का जो color है उससे हमारा जो color है वो dark हो जाता है तो friends अगर आप इस pack को उप्टन को दो बादी week में यूज़ करोगे तो आपकी हरतरा की problem चली जाएगी आपका जो skin है बहुत ही smooth and shiny दिखेगा और आपका चेहरा बहुत ज़्यादा गोरा हो जाएगा तो बीना देर के हुए आज के वीडियो को शुरू कर लेते हैं पर वीडियो शुरू करने से पहले friends अगर आप फर्स टर्म इने चैनल पर आया है तो please इस वीडियो को ज़्यादा से लाइक और शेर ज़रूर कीजेगा तो चली आज की वीडियो को जल्दी से शुरू कर लेते हैं तो friends ये है उप्टन जो की बहुत ही magical ज़र देगा आपकी skin को एकदम से white और bright कर देगा तो friends सबसे पहले मैं इसको अपने face की उपर लगा कर आपको दिखाती हूँ जब तक मेरा face dry होगा तब तक मैं आपको दिखाऊंगी कि इसको बनाना कैसे है बिल्कुल ही different तरीके से मैंने बनाया है और बहुत ही amazing ज़र देगा तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा तो friends सबसे पहले आपका जो face है वो अच्छी तरह से wash होना चाहिए तो friends इसको मैं अच्छी तरह से जल्दी जल्दी से लगा लेती हूँ तो friends इस pack को आप अपनी neck के उपर भी use कर सकते हैं तो इसको आव एक में दो बार जरूर ट्राइ कीज़े तो चले देख लेते हैं इसको किस तरह से बनाना है तो friends यहाँ पर मैंने one tablespoon लिया है वेसन का तो वेसन मारी skin को साफ करने में बहुत ही ज़दा help करता है तो इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है half tablespoon coffee का तो coffee में anti oxygen बरपूर मातरा में होता है जो skin को light और bright करता है रिंकल्स को भी दूर करता है और half teaspoon लूंगी में glyceline का तो glyceline बहुत ही अच्छा होता है skin को एक बहुत अच्छा सा glow देगा तो अगर आपके acne prone skin है या फी oily है तब भी आप इसको use कर सकते हैं तो इसके बाद इसको mix करने के लिए मैं यहाँ पर दही लूंगी तो दही से अच्छा और कुछ भी नहीं होता है आप दूद भी ले सकते हैं अगर आपको दही सूट नहीं करता है तो अगर आपको दूद और दही दोनों ही सूट नहीं करते हैं तो आप rose water का भी यूज कर सकते हैं तो सबी चीजों को mix करके हमारा बहुत ही अच्छा pack बन कर त्यार हो गया है तो आप इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा बबाई